Hello guys, welcome to our YouTube channel Education Wire. So आज हम बात करेंगे एक poem के बारे में जिस poem का नाम है Eurydice और इसे लिखा है hilda doolittle ने। hilda doolittle एक अमेरिकन poet है, नॉवलिस्ट है और मेमोरिस्ट हैं और साथ में ये बिलोंग करते हैं ट्वेंटिथ सेंचुरी से और साथ में इमेजिस्ट पोइट्स से, जिसमें एजरा पाउंड और रिचर्ड एलिंगटन जैसे बहुत ही फेमस राइटर्स थे और साथ में hilda doolittle भी उनमें से एक है। सो, बात करते हैं Eurydice poem के बारे में। ये जो Eurydice है ये स्टोरी एक Greek Myth पे बेस्ड है। सो, Eurydice है ये एक वाइफ है, वाइफ है ओर्फियस की और Eurydice की डेथ हो जाती है और उसे underworld भेज दिया जाता है। underworld एक अलग जगह है अर्थ से हटके, अर्थ के नीचे। तो किसी कारण से Eurydice की डेथ हो जाती है और उसे वापस लाने के लिए ओर्फियस जाता है, लेकिन ओर्फियस के पास एक शर्त रखी जाती है और वो उस शर्त को पूरी करने में फेल हो जाता है और वो अपनी वाइफ को वापस ला नहीं पाता, जिसकी वजह से उसकी वाइफ को वापस underworld में रहना पड़ता है। तो ये स्टोरी कुछ इसी तरह बेस्ड है ये poem. तो इसके थ्रू hilda doolittle दिखाना क्या चाहती है और वो फेल क्यों हो जाता है अपनी उस कंडीशन को पूरा करने के लिए और अपनी वाइफ को क्यों नहीं बचा पाता और उसकी वाइफ का इस पर क्या रिएक्शन है ये देखते हैं। सो, एरोगेंस की वजह से Eurydice को हमेशा के लिए underworld में रहना पड़ता है और उसके लिए कंडीशन क्या रखी जाती है ये हमें आगे पता चलेगा अभी, लेकिन फ़िलहाल के लिए वो अपनी वाइफ को बचा नहीं पाता। तो ये betrayal है, इस poem में betrayal दिखाया गया है, betrayal of a woman by a man. ये poem शो कर रही है कि man are condemning, ruthless और एरोगेंट, और वहीं दूसरी तरफ women के लिए शो किया गया है कि वो डार्कनेस में रहकर भी अपनी लाइट ख़त्म नहीं करती। होप है उस women को कि she could raise against darkness and death, वो इन सबसे भी ऊपर है और underworld में वापस उसे भेज दिया जाता है, लेकिन कोई भी गॉड उसके थॉट्स, उसकी feelings, ideas of life, light और नेचर को ख़त्म नहीं कर सकता। तो hilda doolittle ने अपने फीमेल कैरेक्टर में पावर प्रेजेंट की है कि उसके अंदर एक पावर है कि वो अपने फेट से लड़ सकती है, वो फेट जो उसके लिए एक man ने लिख दिया। That means वो उस man की वजह से नहीं वापस आ पाई, उसे वापस underworld में ही जाना पड़ा। तो वो उस जगह पर भी रह सकते हैं, उसकी वो लाइट, उसकी फीलिंग्स, वो सब कोई ख़त्म नहीं कर सकता, कोई भगवान भी वो ख़त्म नहीं कर सकता। तो ये सब चीज़ें शो कर रही हैं कि Greek Myth हो चाहे या फिर कोई भी टाइम पीरियड हो, वहाँ पर women को कंट्रोल किया जा रहा है एक man के द्वारा। तो ये चीज़ यहाँ पर प्रेजेंट की गई है। साथ में Eurydice एक ट्रेजिक ऑब्जेक्ट है लव का। एक फैटल स्नेक आकर बाइट करता है Eurydice को, जिसकी वजह से Eurydice को हेल में जाना पड़ता है और उसका हस्बैंड बचाने के लिए आता है उसे और इस मैटर को सोल्व करने की कोशिश करता है। वो hades से पूछता है, hades को हम अ काइंड ऑफ ओनर कह सकते हैं underworld का, तो वो hades से पूछता है कि वो किस तरह अपनी वाइफ को बचा सकता है। तो hades उसके सामने एक कंडीशन रखता है कि वो अपनी वाइफ को अर्थ पर वापस तो ले जा सकता है, पर उसके लिए एक कंडीशन है, तो क्या तुम वो कंडीशन पूरी करोगे? तो वो ऑर्फियस उस कंडीशन को पूरा करने के लिए मान जाता है कि वो हर तरह की कंडीशन को पूरा करने को तैयार है, लेकिन वो अपनी वाइफ को, अ, अबव द अर्थ ले जाना चाहता है। पर उसने कहा, hades ने वो जो कंडीशन रखी वो ये कंडीशन रखी कि तुम अपनी वाइफ को ले जा सकते हो, पर तुम्हें पीछे पलट कर नहीं देखना अपनी वाइफ को। पूरे रास्ते तुम इसे ऐसे ही लेकर जाओगे, पीछे पलट कर नहीं देखोगे। तो hilda doolittle इसे वहाँ से कैच करती है जहाँ से ये कट ऑफ होता है, क्योंकि, अ, ऑर्फियस, अ, Eurydice को, अ, ले जा रहा होता है और जैसे ही वो अर्थ के वर्ज पर पहुँचते हैं, एक तरीके से बिल्कुल एंड लाइन पर पहुँचते हैं, वहीं पर वो उसे पलट कर देखता है कि Eurydice उसके पीछे है भी या नहीं। और यहीं से, अ, hilda doolittle ने अपनी poem स्टार्ट की है और उसी पॉइंट से कि वो उसे पलट कर देखता है और उसी टाइम, अ, उसे वापस से underworld जाना पड़ता है, वा-, वो अर्थ के अबव नहीं जा सकती। So these are the lines. So you swept me back, I who could have walked with the live souls above the earth, I who could have slept among the live flowers at last. So for your arrogance and your ruthlessness I am swept back, where dead lichens drip dead cinders upon moss of ash. So ये लाइंस हैं वो अपने हस्बैंड से कह रही है कि तुम्हारी वजह से, so you swept me back, तुम्हारी वजह से मुझे वापस से वहीं जाना पड़ रहा है। मैं वो थी जो फ्लावर्स के पास रहती थी या फिर अच्छी जगह पे रहती थी, लेकिन अब मुझे डेड लाइकन्स के पास रहना पड़ रहा है। दैट मीन्स आप दो तरह के सीन इमेजिन कर सकते हैं, जहाँ एक तरफ सब कुछ ब्यूटीफुल है, फ्लावरी है, एक फ्लावरी गार्डन इमेजिन कर सकते हैं, और दूसरी तरफ एक ऐसा एरिया जहाँ पर सिर्फ डेड प्लांट्स हैं, काई जमी हुई है, इस तरह का। तो दोनों इमेज हैं हमारे सामने कि वो इस तरीके से रिप्रेजेंट कर रही हैं कि वो टाइम था जब वो अर्थ पर रहती थी, Eurydice. और वापस अब वो underworld चली गई, लेकिन underworld जिस टाइम पर वो एक तरीके से गिर रही हैं ऐसा इमेजिन कर सकते हैं, तो वो उस टाइम पर अपने हस्बैंड से कह रही है कि तुम्हारी एरोगेंस और रूथलेसनेस की वजह से मुझे वापस वहीं जाना पड़ रहा है। क्या तो वो टाइम था जब वो फ्लावरी एरिया में रहती थी, बहुत ही ब्यूटीफुल एरिया में रहती थी, लेकिन अभी वो डेड लाइकन्स में है। तो यहाँ पर एक इमेज देखने को मिल रही है, तो इमेजिस्ट मूवमेंट था, उसके अंदर जो पोइट्स थे उसमें hilda doolittle भी एक है। तो इसी तरह हमारे सामने इस poem में भी एक इमेज प्रेजेंट की गई है। सो फ्लावर्स, लाइट, होप जो भी है उसके पास वो सब उसको छोड़ना पड़ा उसके हस्बैंड के एरोगेंस की वजह से। But the image of the woman is mistreated, lost, condemned और स्ट्रॉन्ग भी है, क्योंकि women को एक तरफ मिसट्रीटेड दिखाया गया है, वो उस पर विश्वास नहीं करता, उसके एरोगेंस और रूथलेसनेस की वजह से वो पीछे पलट के देखता है, अपने सेंसेस पे अपना कंट्रोल खो बैठता है, पीछे पलट कर देखता है, जिसकी वजह से उसे वापस underworld जाना पड़ता है। तो वहीं दूसरी तरफ स्ट्रॉन्ग भी दिखाया गया है कि वो वहाँ पर रह सकती है, उसकी डार्क, उसकी पावर को, उसकी लाइट को, उसकी होप को कोई भगवान भी ख़त्म नहीं कर सकता। सो Eurydice एक्यूज कर रही है क्योंकि उसके एरोगेंट की वजह से या उसके गुस्से की वजह से वो अपने सेंसेस पे कंट्रोल नहीं कर पाया और उसने मुड़कर देख लिया और बिल्कुल एंड पॉइंट पे उसने मुड़कर देखा जब वो अर्थ पर पहुँचने वाले होते हैं और Eurydice इज डूम्ड अगेन, उसको वापस से ही underworld जाना पड़ता है। तो इसका थीम है, एक तो इसमें एरोगेंस ऑफ man दिखाया गया है, दूसरा हमने इमेजेस देख ही ली, इस तरह से और भी बहुत सारी इमेजेस हैं इस poem में। और इसके अलावा इनेबिलिटी टू ट्रस्ट women भी दिखाया गया है, क्योंकि उसे ट्रस्ट नहीं था कि वो उसके पीछे आ भी रही है या नहीं, उसको ये ट्रस्ट नहीं था कि वो उसके साथ रहना चाहती है, रहने में इतनी ही इच्छुक है जितना कि वो। और एक और थीम इसमें feminism है। underworld जो है वो डार्क दिखाया गया है, ब्लैक है, कलर ऑफ मॉर्निंग जिसे कह सकते हैं, दुख का कलर, सैडनेस दिखाई गई है। तो वो सैडनेस है और साथ में एक इसमें वो वुमेन कहीं ना कहीं पावरफुल भी दिखाई गई है कि उसकी होप को, उसकी पावर को, उसकी लाइट को कोई ख़त्म नहीं कर सकता। सो, कुछ और फेमस लाइन है इसकी, जैसे कि if you had let me rest with the dead, I had forget you and the past. तो अब वो कहती है कि अगर तुम मुझे यहाँ पर भी छोड़ के जा रहे हो तो वो अपने लिए न्यू सराउंडिंग्स ढूंढ लेती, और अगर वो उसे पहले ही छोड़ देता, if you had let me rest in the dead, अगर तुम मुझे इन डेड के पास पहले ही छोड़ देते तो वो अपने लिए न्यू सराउंडिंग्स ढूंढ ही लेती। बट अब वो ब्रोकन है और बिट्रेड है। अब वो दुखी है इस बात से कि वो promise तो करता है वो उसे वापस ले जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं उसको ट्रस्ट नहीं होता और उसका जो एरोगेंस है उसकी वजह से वो उसे पलट कर देख लेता है। दूसरी चीज़, उसे ये नहीं विश्वास कि वो भी उसके साथ रहना चाहती है या नहीं रहना चाहती। तो बहुत सारे रीजंस हो गए जिसकी वजह से वो अपने सेंसेस पे कंट्रोल नहीं कर पाया और उसने उसकी बिना केयर करे कि उसे वापस underworld जाना पड़ेगा और पीछे पलट कर देख लिया, जिसकी वजह से Eurydice को वापस underworld जाना पड़ा। तो इस poem में वो Eurydice कंप्लेन कर रही है उससे, उसकी तुम्हारी एरोगेंस की वजह से उसे जाना पड़ा। तो यहाँ पर feminist पॉइंट ऑफ व्यू भी देखने को मिलता है कि उसके साथ मिसट्रीट किया गया है, man को विश्वास नहीं है, man को एरोगेंट दिखाया गया है और women को ये दिखाया गया है कि उसके साथ मिसट्रीट किया जा रहा है, उस पर विश्वास नहीं किया जा रहा और उसकी वजह से, man की वजह से women को सफ़र करना पड़ रहा है। लेकिन उस सफ़र करने के टाइम पर भी या उस जगह पर भी उसकी पावर को कोई नहीं छीन सकता। तो ये चीज़ शो की गई है। Basically this poem shows the betrayal of women by a man और एक ऐसा फेट जिसकी वजह से Eurydice को सफ़र करना पड़ा, जो कि फेट क्रिएट किया एक man ने। तो आई होप आपको ये poem समझ आ गई होगी। If you guys understand, like this video, share it and subscribe it. Thank you.